हाँ जी दोस्तों, आपका स्वागत है जी Stock Stories के नेक्स्ट एपिसोड में। हमारी बात डेरिवेटिव्स में चल रही है। डेरिवेटिव में फ्यूचर्स हम कवर कर चुके हैं, ऑप्शंस के बेसिक समझ रहे हैं। तो कल बेटा एंड करते करते हमने ये थोड़ा सीखा कि प्रीमियम जो है उसके दो हिस्से हो जाते हैं। एक हिस्सा रहता है इंट्रिंसिक वैल्यू का, दूसरा हिस्सा होता है टाइम वैल्यू का। और इंट्रिंसिक वैल्यू एक तरह से मनीनेस है, जो मनीनेस उसके अंदर प्रेजेंट है वही उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू है। बाकी अगर आपको call put ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू में कोई दिक्कत हो रही है तो उसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं भाई कि जैसे कॉल है, ये हम तभी खरीदते हैं नॉर्मली जब हम बुलिश हो, ठीक है ना भाई। हम एक्सपेक्ट कर रहे हो कि चीज़ ऊपर जाएगी, ये ऊपर की तरफ एक निशान बना दिया हमने। अब मान लो जिस चीज़ की कॉल की आप बात कर रहे हो उसका स्पॉट रेट अभी हज़ार रुपये है, स्पॉट मार्केट में रेट कितना उस शेयर का, हज़ार रुपये। जो भी स्ट्राइक प्राइस स्पॉट से नीचे के होंगे, जो भी स्ट्राइक प्राइस स्पॉट से नीचे के होंगे, फिर चाहे वो नौ सौ हो, चाहे आठ सौ हो, चाहे वो सात सौ पचास हो, ये सारी कॉल इस वक्त क्या कहलाएंगी, in the money, in the money. मतलब ये सारी आपकी इन दी मनी कॉल है, देख रहे हैं, क्योंकि नाइन हंड्रेड पे आप बाय कर सकते हो एक ऐसी चीज़ को जो हज़ार पे चल रही है, मनीनेस दिखती है सौ रुपये सीधे। आठ सौ की स्ट्राइक देखें तो ये बहुत ही आसान हो गया समझना कि स्पॉट रेट से जब स्ट्राइक नीचे की होगी तो वो in the money call option होगी। दोबारा देखें, अगर स्पॉट रेट हज़ार है, इससे नीचे की जो स्ट्राइक्स हैं वो सारी इन दी मनी है, और कॉल तो फिर ऊपर लेवल पे भी मिल सकती है। अब कॉल इस वक्त स्पॉट हज़ार है, बट कॉल तो ग्यारह सौ की भी मिल रही है, बारह सौ की भी मिल रही है। ये क्या है, आउट ऑफ मनी कॉल, ठीक है जी। तो मनीनेस को ऐसे भी समझा जा सकता है अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो। मतलब जो स्पॉट रेट है, अगर आपका स्ट्राइक उससे नीचे है कॉल के केस में, तो वो इन दी मनी कॉल है। ऐसे ही फिर आप पुट में भी देखें, पुट क्या था, बेयरिश व्यू जब होता है तब हम पुट में जाते हैं कि जब हमें डर लग रहा होता है कि नीचे ना चला जाए, जब नीचे जाएगा तो पुट आपको फायदा देगी। तो इसके लिए हम इस तरह का एक एरो लगा रहे हैं। ये रखा जी हमने स्पॉट, सपोज जिस शेयर की बात हो रही है तो स्पॉट रेट सात सौ है, स्पॉट रेट सेवन हंड्रेड है, ठीक है जी। अब सेवन हंड्रेड तो, तो स्पॉट रेट है। अब पुट में वैल्यू कब होगी, कौन सी वाली स्ट्राइक्स इसकी इन मनी होंगी, भाई देखो आठ सौ की स्ट्राइक, नौ सौ की स्ट्राइक, ये सब इन मनी है, देख रहे हैं, क्योंकि स्पॉट से ऊपर बेच सकते हो इनके थ्रू। जो चीज़ सात सौ की है उसे तू नौ सौ की बेच सकता है, तो फायदा है तेरा, दो सौ रुपये की मनी है। सात सौ वाली चीज़ को आठ सौ का बेच सकता है। तो ये इधर वाली साइड जो पड़ी है वो इन दी मनी होंगी, और जो इससे कम की हैं, मतलब जैसे छः सौ, पाँच सौ, ये क्या होंगी, आउट ऑफ मनी।
बाकी बेटा देखो आगे सीरीज बहुत लंबी है हमारी, बच्चे पूछ रहे हैं कि सर हम ये call put वगैरह खरीदते बेचते क्यों हैं। सर बड़ा कुछ है सर, हेजिंग के बारे में भी बताऊंगा, फिर एफ आईज डी आईज इसमें ये क्यों एंटर करते हैं ये भी सब बताऊंगा। पर जो आप ट्रेड करने के पॉइंट ऑफ व्यू से उतरते हैं इसमें कि आप ऑप्शंस में ट्रेड करके पैसा बनाना चाहते हैं, तो, तो भाई सिंपल सी बात है कि जैसे अगर आपको लग रहा है कि जो आर आई एल है वो काफ़ी ऊपर वाले लेवल्स पे जाने वाला है, तो नेचुरल है आप पहले उधर स्पॉट रेट देखेंगे मार्केट में, स्पॉट रेट है मान लो बारह सौ रुपये, फिर उसकी डिफरेंट स्ट्राइक्स की कॉल देखनी शुरू कर देंगे। यहाँ आपको सलाह ये है कि ज़्यादा आउट ऑफ मनी ना खरीदें, कि out of money call option सस्ता होता है। अब जैसे बारह सौ पे स्पॉट है, अभी हमने कॉल का चार्ट देखा ना, ये रहा कॉल का चार्ट, कि आप स्पॉट से अगर नीचे की बात करते हैं वो सारी इन दी मनी कॉल होती है। अब जैसे आप ग्यारह सौ की कॉल खरीदने यहाँ गए तो हो सकता है उसका प्राइस अच्छा खासा हो, मान लीजिए उसका प्राइस वन फिफ्टी एट है, आपने हज़ार रुपये की कॉल की बात की, उसका प्राइस टू फोर्टी है। ये इन दी मनी कॉल्स हैं सारी, ये महंगी है, फिर लॉट साइज भी है, हम डर गए कि पैसा बहुत लग जाएगा। फिर वहाँ एक पंद्रह सौ की कॉल आ रही है, पंद्रह सौ की स्ट्राइक की, और उसका प्राइस है सिर्फ अठारह रुपये, हमने ये खरीद ली। बेटा ये बहुत ज़्यादा आउट ऑफ मनी हो गई है, इसमें टाइम बीत जाएगा और लेवल नहीं आएगा कई बार, और आप लुट जाओगे, सारे पैसे आपके हो जाएंगे वेस्ट। ऐसे वाली कॉल ऑप्शंस को खरीदा नहीं जाता है, बेचा जाता है। आउट ऑफ मनी ऑप्शंस का एक्साइज होना, मतलब फायदेमंद होना बायर के लिए बहुत कम होता है, बहुत कम चांस होता है इस चीज़ का। तो अब सस्ता देख के ना ना खरीद लें, तो ये ध्यान में रखना। बाकी बेटा थोड़ा और आगे बढ़ाता हूँ, फिर ऑप्शन चेन का एनालिसिस करेंगे आज की इस video में। देखिए जी, ये हमने कल सारा ये देखा था और अब हमारे पास कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो आपको समझाने में हेल्प करेंगी। Impact of all the parameters which affect the price of an option is given in table below. अब ऑप्शन का जो प्रीमियम होता है वो कुछ फैक्टर्स पे बेस्ड होता है, कुछ टेक्निकल फैक्टर्स भी होते हैं, वो तो अभी हमने कवर नहीं किए, जो सिंपल चीज़ें वो लिखी हैं। तो कह रहा है कि उसका अब क्या असर होगा। जैसे पहले आप ये वाला कॉलम ही सिर्फ समझेंगे, प्राइस ऑफ कॉल ऑप्शन, इन सब के बढ़ने से क्या असर होगा। अगर एसेट का प्राइस बढ़े तो कॉल ऑप्शन का प्राइस भी बढ़ेगा। बहुत ही इजी एग्जांपल साथ साथ दिए जाएंगे आपको, लाइव डाटा भी दिखाऊंगा आज। जैसे suppose H L twenty five hundred spot rate, call twenty five hundred strike और उसका प्रीमियम अठतीस रुपये।
एचयूएल का स्पॉट रेट हो गया छब्बीस सौ, दो दिनों में ही ऐसा ही आराम से हो जाता है। अब इसकी पच्चीस सौ की जो स्ट्राइक की कॉल है, ध्यान से बने रहे, स्ट्राइक पच्चीस सौ ही रखनी है। भैया ये अठतीस रुपये में कैसे मिल जाएगी? क्योंकि पहले तो ये एट मनी थी, स्पॉट और स्ट्राइक मैच कर रहे थे। अब ध्यान से देखो, स्पॉट ऊपर चला गया, स्ट्राइक नीचे की है, तो ये क्या होगी, इन मनी। अब इसकी वैल्यू बढ़ गई होगी, हो सकता है यदि वैल्यू डेढ़ सौ रुपये हो जाए। तो यही समझा रहा है इस चार्ट में, कह रहा है अगर एसेट का प्राइस बढ़ेगा तो कॉल का प्राइस भी बढ़ेगा। दोबारा सुन लो, अंडरलाइंग एसेट का प्राइस बढ़ेगा तो कॉल का प्राइस भी बढ़ेगा। अब कहता है with the increase in exercise price, मतलब कि जब आप हायर स्ट्राइक की कॉल्स देखें तो प्राइस नॉर्मली नीचे आ जाता है। ये एग्जांपल मैं कल से लेके आज तक काफ़ी बार आपको दे चुका हूँ। जैसे यहाँ हमारी बात हो रही थी कि भाई बारह सौ स्पॉट है, ये दोनों कॉल्स इतने इतने की हैं। अब आप हायर एक्सरसाइज प्राइस पे चले गए, हायर एक्सरसाइज प्राइस मतलब पंद्रह सौ, कॉल सस्ती है। ये देखें तो यही यहाँ इन्होंने थ्योरी में लिखा। टाइम टू एक्सपायरी, मतलब मेरे पास अप्रैल की कॉल है, वो अगर तेरह रुपए की है, उसके बजाय मई की कॉल लूँ, जून की कॉल लूँ, तो टाइम पीरियड ज़्यादा है। टाइम पीरियड ज़्यादा है तो बेटा पैसे भी ज़्यादा देने पड़ेंगे। जितनी लंबी वैलिडिटी, जैसे रिचार्ज कराते हैं, कॉल भी वैसे ही समझें, जितने लंबे टर्म समय के लिए कॉल चाहते हैं उतना ज़्यादा प्रीमियम देना होगा। वॉलेटिलिटी, वॉलेटिलिटी मतलब मार्केट में अनसर्टेनिटी, उथल पुथल, मतलब अनसर्टेनिटी वाला माहौल, जैसे इलेक्शंस के आसपास होता है, आज के टाइम में भी है कि पता नहीं आगे क्या होना है, ऐसे में भी प्रीमियम ज़्यादा हो जाता है। कि जो राइटर होता है ना, वो बेचारा ज़्यादा रिस्क फील कर रहा होता है, उसे पता नहीं होता कि भाई क्या हो सकता है, तो वो ज़्यादा पैसे हमारे से माँगता है। तो ये कॉल के लिए था। अब मैं बेटा जी पुट के लिए नहीं अभी कुछ पढ़ रहा, मैंने आपके लिए यहाँ कुछ डाटा रखा हुआ है, हमने पहले उसको एनालाइज करना है और ये आपने बहुत अच्छे से देखना है। बेटा जी ये डाटा हमारे पास है रिलायंस के शेयर का, तो रिलायंस का पंद्रह अप्रैल का डाटा है तकरीबन, ये मार्केट बंद होने के आसपास का ही। तो इस वक्त रिलायंस का आप प्राइस देख लेंगे जरा स्क्रीन पे, one one five seven point five है। ये हमारा अंडरलाइंग एसेट है और हमारे पास यहाँ पूरी ऑप्शन चेन पड़ी है। मैं इसमें आपको बता देता हूँ इसे कैसे पढ़ना है, कितना का आप अभी समझ पाएँगे। इधर ये डाटा लेफ्ट हैंड साइड पे कॉल्स का, ये डाटा पुट्स का। हमें जितना आता है हम सिर्फ उतनी बात रखेंगे, क्योंकि ये सारे टॉपिक एडवांस में भी होने आगे चल के। तो भाई ये अंडरलाइंग एसेट है रिलायंस, ये स्पॉट रेट है। लेफ्ट हैंड साइड कॉल पड़ी है, राइट हैंड साइड क्या पड़ी है, पुट, और ये पड़ी है स्ट्राइक प्राइस, मतलब डिफरेंट स्ट्राइक प्राइस की कॉल और पुट इसके अंदर आपको दिखने वाली है। स्ट्राइक प्राइस का कॉलम कॉमन है। अब वन वन फाइव सेवन है, ठीक है, one one five seven spot rate है, तो इससे नीचे की जो कॉल्स होंगी वो इन मनी होंगी। ये देखो।
ये सर यहाँ तक आप अगर चले जाएं, तकरीबन तकरीबन अब आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे 1160 तक के लेवल आपको इकट्ठे दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ तक अगर आप देखें, ये ये सारा यहाँ तक का बेटा, यहाँ से शुरू होके ना ये जहाँ तक मैं एंड तक गया हूँ, ये सब इन मनी है, ये सब इन मनी कॉल है। एनएसई की वेबसाइट बहुत फुल ऑफ एजुकेशन है भाई, उन्होंने हमें बड़ा हेल्प किया हुआ है। वो पता कैसे हेल्प कर रहे हैं, कह रहे हैं कि बेटा ये जो शेड कर रखा है ना, ये सारा शेडिंग हो रखी है यहाँ पे, ये शेडिंग उसी एरिया में हुई हुई है जो इन मनी है। मैं ये चाहूँगा कि मेरे स्टूडेंट्स, मेरे दोस्त, सारे दोस्त जो भी जुड़े हुए हैं इस वक्त चैनल पे, वो पहले यार इतना पक्का करें कि ये इन मनी कॉल हमें समझ आ गई। जिसको भी समझ आया होगा कि ये इन मनी है वो जरूर कमेंट बॉक्स में आज लिख के जाएगा, बिना उसके नहीं लिखना, नहीं तो मैं मानूंगा तुम्हें समझ नहीं आ रहा। 1157 स्पॉट रेट है, इससे नीचे के जो भी लेवल हैं वो इन मनी है। अभी भी हमने समझा था ना यहाँ इसके थ्रू, ये देखो कि कॉल क्या होता है, ये ऐसे ऊपर जाएगा तो कॉल लेंगे, तो स्पॉट से जितने नीचे की स्ट्राइक्स होती हैं वो सब क्या होती हैं, इन मनी। इस चार्ट पे अब आप अच्छी तरह देख पा रहे हैं ये सब इन मनी कॉल्स हैं बिकॉज एसेट 1157 पे है और ये सारी स्ट्राइक्स 1140 तक की बात हो रही है, इससे नीचे। अब इनकी प्राइस की बात करते हैं। देखो बड़ा कुछ और लिखा हुआ, ओपन इंटरेस्ट ये वो मैंने अभी आपको कुछ नहीं पढ़ाया। मैं बात करूंगा एलटीपी की। ये प्राइस, ये रहे जी इनके प्राइस। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि सर ये प्रीमियम सारे पड़े हैं यहाँ पे। आपको 1140 की जो कॉल है, 1140 की 74.85 की मिल रही है, देख पा रहे हैं जी सारे। और अगर आपको और इन मनी कॉल चाहिए, मतलब कि थोड़ा नीचे और, तो आपको और पैसे खर्चने होंगे। आपको और इन मनी कॉल चाहिए, देखो एक चीज़ आ, मेरी बात समझे, 1157 पे है, देखो उसका जो अंडरलाइंग एसेट है उसका रेट देख लो, 1157, 50 पैसे छोड़ो। अब मेरे को उस पर कॉल चाहिए 1100 पे खरीदने की, मैं चाहता हूँ कि मैं उसे 1100 पे खरीदूँ, तो मेरे को कितने की दे रहे हैं वो, 98.5, ये प्रीमियम है। सर आप और इन मनी जाते जाएंगे, जैसे आप कहेंगे जी आपको तो 1000 पे ही खरीदना है, तो रेट और बढ़ता जाएगा। ये मैं आपको समझा रहा था कल भी कि हमें ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बेटा जो बच्चे और इंटरेस्ट लेके देख रहे हैं तो वो ये सारा सिचुएशन को समझ पा रहे होंगे कि भाई कितनी वैल्यू किस तरफ जा रही है। और आपके लिए मैं एक चीज़ और भी यहाँ रखना चाहूँगा, क्योंकि ये कल मैंने पढ़ाया तो मेरा हक बनता है। हाँ जी बेटा, 1100 के लेवल पे कॉल का जो प्रीमियम है आपके पास वो 98.5 है 1100 के लेवल पे। तो ये तो मेरे हिसाब से आपको पता है कि इतना आप देख पा रहे हैं। अब ज़रा थोड़ा आगे खिसकाएं इसको। आगे खिसकाने का मतलब ये है कि जैसे ये अंडरलाइंग एसेट के प्राइस के आसपास की बात है, तो अंडरलाइंग एसेट यहाँ देखें 1157 पॉइंट फाइव पे है, 1157.5 पे चल रहा है वो। अब 1160 तो आउट ऑफ मनी हो गया। अब अगर आप 1200 की कॉल देखते हैं, मतलब कि अभी के स्पॉट रेट से काफ़ी ऊपर, तो उसका प्राइस बेटा ये ध्यान रखना, ये 98.5 था तो मैंने तुम्हें कहा था, और ये 1200 का प्राइस देखो कितना कम रह गया, कितना हो गया ये 44। क्यों? क्योंकि वो हो गई है वहां पे आपकी आउट ऑफ मनी कॉल, वो हो गई है वहां पे आपकी आउट ऑफ मनी कॉल। तो इतना आपको समझना होगा कि वो वहां पे आपकी आउट ऑफ मनी कॉल हो चुकी है, O T M out of money call 1100 के लेवल पे आप चेक कर सकते हैं। 1100 के लेवल पे हमारे पास जो रेट्स थे मैं दोबारा आपके सामने रख रहा हूँ, 98.5 का रेट था। देन उसके बाद मेरे पास रेट आया, अगर मैं देखता हूँ, अ, 1200 के लेवल का, 1200 की स्ट्राइक वो सिर्फ 44 की है। क्योंकि बात यह है ना कि रिलायंस अभी यहाँ है, तो this is the spot rate. Spot rate से नीचे वाली कॉल इन मनी होती है और जो ऊपर वाली कॉल होती है वो आउट ऑफ मनी होती है, वो सस्ती होती है। खरीदनी है नहीं खरीदनी है सोच समझ के जरा, अगर लेवल ना आया तो वेस्ट भी जाएगा पैसा। बाकी मैं बता दूं ये इतनी ज़्यादा आउट ऑफ मनी नहीं है। अगर आप इसका ट्रेंड देखें, शेयर को अगर आप पहचान रहे हो कि हाँ भी चढ़ना है, कोई ज़्यादा बड़ा रिस्क नहीं है। तो मेरे पास एक चार्ट और भी है, क्योंकि मैं पहले कॉल पहले अच्छे से कवर कर लूँ फिर मैं पुट कराता हूँ इस चार्ट की। आ, वो चार्ट होगा बेटा जी इससे अगले दिन का। हम्म, तो देखते हैं जी हम यहीं पे वापस हैं। अब रिलायंस अगले दिन क्या हुआ, रिलायंस जो अंडरलाइंग एसेट हमारा इस केस में वो 1170 हो गया, अंडरलाइंग एसेट बढ़ गया बेटा। अभी क्या सीखे थे कि अगर एसेट बढ़ेगा, अगर एसेट बढ़ेगा तो कॉल का प्राइस भी बढ़ेगा। हम ज़्यादा इतनी बड़ी ऑप्शन चेन हमारे पास पड़ी है, एक एक को पढ़ेंगे नहीं, जो मेन मेन हमें याद है वो पढ़ते हैं। ये देखो ये 1100 वाला सर, ये 108.3 का हो गया। ये देखो ये वाली चीज़ 108.3 की होगी एक दिन में, आज समझ रहे हो आप। देन उसके बाद वापस चलें सर, 1200 वाले में भी इन्हें दिखाएं, मूवमेंट जरूर होगी अच्छी। 1200 वाला 50.30 का हो गया, मतलब उसमें भी यहाँ मूव आया। अगेन यू कैन सी कि वही अभी भी 1200 जो है वो आउट ऑफ मनी है, क्योंकि प्राइस 1170 बढ़ा है, अभी 1200 क्रॉस नहीं हुए, तो मूवमेंट तो दोनों में आई है। तो अगर आप आउट ऑफ मनी कॉल भी खरीदे और एक दिन ही रखे तो आपके छः रुपये तीस पैसे इसमें आ रहे हैं। लॉट साइज रिलायंस का 400 या 500 शेयर का होगा तो मल्टीप्लाई करके प्रॉफिट आप देख सकते हैं। ये ऑप्शन चेन हमें काफ़ी डिफरेंट स्ट्राइक्स की दिखाई जा रही है। <clears throat> यहाँ मैं एक दो काफ़ी जो आउट ऑफ मनी है वो भी आपके सामने रख दूं कि राइटर्स बड़े तेज होते हैं, वो राइट कर देते हैं, मासूम पंछी फंस भी जाता है। अब ये देखो 1460 की कॉल भी राइट हो रखी है, तीन रुपये तीस पैसे, कितने कम रेट पे।
अगर 400 का भी लॉट हो तो ये कुछ भी नहीं है। पर बेटा अगर ये लेवल आए ही ना, अप्रैल एंड हो गया, लास्ट थर्सडे आ गया, तो ये तो जीरो हो जाएगी। कि अगर रिलायंस और सस्ता हो गया यहाँ से मान लो बढ़ा ना, फिर क्या करोगे इसका? हाँ अगर बढ़ गया तो इसमें आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न भी आ सकती है। अब आप कहेंगे हंड्रेड परसेंट रिटर्न, हाँ जी सर, रिलायंस मान लो यहाँ से सौ डेढ़ सौ रुपये बढ़ जाए तो चौदह सौ साठ की कॉल के रेट भी तो बढ़ेंगे ना, हो सकता है वो छः रुपये की हो जाए अगर रिलायंस यहाँ से दो सौ रुपये बढ़ता सीधा, ठीक है, फिर भी बहुत दूर है चौदह सौ साठ। तो अगर आप देखेंगे ये कई बार लोग इसी चक्कर में इनमें फंस जाते हैं। मेरी सलाह यही रहेगी कि नहीं भाई, इतनी दूर दूर की कॉल्स ना लो, पैसा वेस्ट होने का चांस बहुत ज़्यादा बचेगा। तो ये था जी कॉल का आपका ऑप्शन चेन रिलायंस के शेयर के ऊपर। अब हम बात करना चाहेंगे पुट की। तो पुट के लिए भाई पहले तो अपने बेसिक नोट्स में वापस जाओ, क्योंकि यहाँ कुछ हम पढ़ रहे थे ऑप्शन प्राइस के बारे में। कॉल पहले किया, पुट करते हैं, फिर वापसी यहाँ फिर होगी। अब प्राइस ऑफ पुट ऑप्शन पे इन चीज़ों का क्या असर होता है? कहता है अगर, अगर एसेट का प्राइस बढ़े, अगर एसेट का प्राइस बढ़े तो प्राइस ऑफ पुट ऑप्शन नीचे आता है। हम्म, put option right to sell है, जैसे कि सपोज ये है स्पॉट रेट, स्पॉट रेट है ग्यारह सौ, आपके यहाँ पुट है, आपके यहाँ पुट है जिसके थ्रू आप, आ, उसकी स्ट्राइक है बारह सौ पचास और उसका आपने प्रीमियम दिया हुआ दो सौ आठ रुपये। इस वक्त सब सही है क्योंकि ये ग्यारह सौ वाला स्पॉट रेट है, आप उसे बारह सौ पचास पे बेच सकते हो। मतलब आपके पास जो चीज़ मार्केट में ग्यारह सौ की बिकती है उससे बारह सौ पचास पे बेचने का हक है। तो ये उदा कीमत आज चल रही है मार्केट में। अब क्या होता है कि थोड़ी देर में मार्केट में तेज़ी आ जाती है शेयर में, ये शेयर मार्केट में ही बारह सौ का हो जाता है। अब आपके बारह सौ पचास का ये राइट इतना अट्रैक्टिव नहीं रहा, अट्रैक्टिव है, मैं ये नहीं कह रहा अट्रैक्टिव नहीं है, पर इतना नहीं रहा जितना पहले था। उस वजह से इसके प्राइस में गिरावट देखने को मिलेगी। हो सकता है प्राइस सिक्सटी थ्री रह जाए, समझे कि नहीं? आओ फिर रिलायंस की ऑप्शन चेन को देखें, वहाँ हमारे पास दो दिन पड़े हैं, क्या हो रहा है वहाँ पे, क्योंकि वहाँ तेजी आई है तो पुट तो फिर आउट ऑफ मनी होती हुई दिखेंगी। ले आओ जी सर, पहले तो ये हम आपको ये दिखा दें कि इन्होंने बहुत बढ़िया बनाया होगा कि जो ये शेडेड रीजन है, जैसे कॉल का, ये कॉल कौन सी थी जो शेड हुई है इन मनी, और जो ये वाइट वाली कॉल थी ये सब आउट ऑफ मनी थी। अब पुट में पुट्ठा चलेगा। इलेवन फिफ्टी सेवन का लेवल बेटा जी मार्क कर लेंगे, इलेवन फिफ्टी सेवन पे है रिलायंस इस वक्त। हम शुरू कर रहे हैं बात। देखिए जी, ये जो इससे ऊपर के लेवल्स हैं, जैसे इलेवन फिफ्टी सेवन से जो ऊपर के लेवल हैं, जैसे ग्यारह सौ साठ, ग्यारह सौ अस्सी, बारह सौ, ये सारे लेवल उससे ऊपर के हैं। ये हैं इन मनी, इन मनी पुट्स। अब पुट का भी एल टी पी कॉलम मैं आपको मार्क कर दूं, ये आपके एल टी पी हैं, ये नीले कलर में जो लिखे हुए हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि बारह सौ की पुट का एल टी पी है eighty four point nine five. देख रहे हैं भाई, अच्छे से देखते रहो जरा, eighty four point nine five मतलब बारह सौ की पुट ऑप्शन इतने में बिक रही थी।
और ऊपर जाओगे 98, मनीनेस बढ़ती जाएगी 1300, मतलब जो चीज़ मार्केट में 1157 की उसे 1300 पे बेचने का हक इतने का। और फिर अगर आप देखें नीचे की तरफ 1157 पे रिलायंस है, अब निचले लेवल्स ये देखो हज़ार, हज़ार, नौ सौ साठ, ये देखो जी पुट के प्राइस क्रैश हो गए बिल्कुल ही। दो मिनट इस चीज़ को अच्छे से देखो, 1157 पे रिलायंस है, उससे ऊपर वाले Level put के लिए इन मनी है, उनकी प्राइसिंग कितनी अच्छी है, ये देख रहे हैं प्राइस कितने अच्छे हैं। और अगर निचले लेवल्स देखें पुट के स्पॉट से तो उनके प्राइस काफ़ी कम है, काफ़ी कम है। अब इसमें से किसी एक को चुनते हैं ज़रा, ताकि अब अगले दिन जो होना उसके साथ कंपेयर भी करें। अब हमारे पास जैसे 1300 की स्ट्राइक है, 1157.5, ये रिलायंस का स्पॉट है, 1300 की स्ट्राइक की पुट है, ठीक है, ऊपर के Level की पुट है, इसका प्रीमियम यहाँ से नोट कर ले भाई, 1300 का प्रीमियम है सर one fifty eight point one fifty eight point five. कल रिलायंस मतलब अगले दिन का डाटा हमारे पास है तो उसमें रिलायंस ऊपर बढ़ा है, देखते हैं अब इसका पुट का क्या होता है, देखते हैं भाई क्या होता है इसके अंदर। चार्ट लाए फटाफट अगला, ये रहा जी चार्ट। तो इसमें अगर आप देखने जा रहे हैं 1300 की पुट के प्राइस देखने आप जा रहे हैं, 1300 की पुट के प्राइस एक सौ चालीस रुपये रह गए। बेटा मार्केट में एसेट 1170 का हो गया, तो उसे 1300 पे बेचने का जो स्ट्राइक है इतना अट्रैक्टिव नहीं रहा जितना पहले था। देख रहे हो, ये सब वहां लिखा हुआ था। जब एसेट का प्राइस बढ़ेगा, अगर तो कॉल ऑप्शन होगी तो, तो वो और अट्रैक्टिव हो जाएगी, then उसका प्राइस बढ़ता है। अगर पुट ऑप्शन हो तो उसका प्राइस नीचे आ रहा है। इस चीज़ को देखें आप। ये सारा बेटा जी इतना डाटा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, हर जगह आप इसको मनी कंट्रोल वगैरह से भी उठा सकते हो। एनएससी में क्या होता है कि ऑप्शन चेन बहुत बढ़िया तरीके से इन्होंने बना रखा होता है, जितने भी ट्रेड्स हुए होते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन उसके अंदर आ जाती है। तो ये हमारी एक कोशिश है कि आपको कॉल और पुट के बेसिक्स थोड़े समझ आ जाए, इम्पैक्ट क्या होता है प्राइस चेंज होने का, इसके थ्रू हमने देखा। ठीक है जी। अब आगे और क्या करना है मैं बताता हूँ बेटा। कि call put की बात तो इसमें हमने अब कर दी। अब कई बार बच्चे पूछते हैं कि सर ये जो कॉल पुट्स वगैरह है इसमें किस तरह मतलब ट्रेडिंग होती है। सर देखो इनमें बहुत स्ट्रैटेजीज होती हैं। स्ट्रैटेजीज वैसे मैं कवर करूँगा आगे, क्योंकि एक बार तो मैंने सिंपल सिंपल समझाना है, पर फिर भी यार जिस तरह अब बच्चे को थोड़ा सा होता है यार कि कुछ तो बताओ थोड़ा। सर एक स्ट्रेटेजी होती है जिसका नाम होता है स्ट्रेडल। स्ट्रेडल स्ट्रेडल क्या स्ट्रेटजी है, जैसे call put ना लोग इवेंट्स के आसपास बहुत यूज़ करते हैं, जैसे इलेक्शंस हैं उस वक्त भी ये बहुत यूज़ की जाती हैं, रिजल्ट्स हैं कंपनी के तब। अब जैसे मान लो किसी कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आना तो आपने पूरी उसकी रिसर्च कर रखी है, तो आपको लग रहा है कि रिजल्ट बड़ा ज़बरदस्त आने वाला है, तो शेयर ने ऊपर जाना है। तो ऑब्वियस है जी शेयर ने ऊपर जाना है तो आप कॉल ऑप्शन ही लोगे। ये तो डिलीवरी बेस्ड ट्रेडिंग करते हो वो अलग बात है, वो तो फिर शेयर खरीदो, फ्यूचर्स का लॉट लेना, फ्यूचर्स का लॉट बाय कर लो। पर अगर ऑप्शन में मेरे पूछोगे तो कॉल ऑप्शन ही लोगे। अब उसका क्या फ़ायदा होगा, थोड़ी सी स्टोरी बना के समझ लो। जैसे सपोज जो शेयर है वो है अपना टाटा स्टील, टाटा स्टील के नतीजे आ रहे हैं क्वार्टरली, आपको मान लो पता है, और उसका आपको लग रहा है कि रिजल्ट बहुत बढ़िया आना है, तो उसका जो स्पॉट रेट है, वैसे ही लिख रहा हूँ बेटा, तीन सौ रुपये। अब आपने क्या किया कि बिल्कुल तीन सौ की स्ट्राइक की ही कॉल खरीद ली, एक लॉट कॉल बाय कर लिया, रिजल्ट आए उसके, रिजल्ट आने के बाद मार्केट में इसका स्पॉट रेट बढ़ गया। आपने यहाँ कॉल खरीदी थी मान लीजिए बारह रुपये पे, लॉट मैंने लिख दिया तीन हज़ार शेयर, छत्तीस हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट कर दी थी आपने। अब रिजल्ट आया, रिजल्ट आने के बाद स्पॉट रेट जो है अच्छे रिजल्ट को इम्प्रेस हो गए और आगे की फोरकास्ट बहुत अच्छी होगी मान लो कंपनी के बारे में, और स्पॉट रेट हो गया एकदम से तीन सौ बीस। कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं, छः परसेंट बढ़ा, बढ़ जाते हैं शेयर इतना एक दिन में आराम से बढ़ जाते हैं सर। अब आप सोचो जो आपके पास स्ट्राइक पड़ी है, तीन सौ की कॉल पड़ी है, तीन सौ की स्ट्राइक की, अब उसका रेट क्या होगा सर? वो कॉल एकदम से इन मनी होगी, एकदम से उसमें जान आ गई है कि जो चीज़ तीन सौ बीस की है अब उसको तीन सौ पे खरीदा जा सकता है उसके थ्रू, तो उसका प्रीमियम तो एकदम से शाइन कर जाएगा। सपोज उसका प्रीमियम अब तेरे को मिल रहा है तेईस रुपये, तो भैया बस बेच दे और निकल जाए इसमें से। तेईस पे बेच दे कॉल, बारह पे खरीदी थी, ग्यारह रुपये आ गए बस। तो इस हिसाब से आपको तैंतीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा आ गए अपनी इन्वेस्टमेंट पे। मैं पूरा डिटेल में भी लिख देता हूँ क्योंकि हमने तीन हज़ार का लॉट माना है। हाँ जी, तीन हज़ार का ही लॉट माना था ना हमने, मैं चेक कर दूँ एक बार। हाँ जी, तीन हज़ार का था वो लॉट, हमने बारह रुपये के हिसाब से ख़रीदा, छत्तीस हज़ार रुपये हमारे ब्लॉक हुए, तीन हज़ार इंटू कितने बेचा, तेईस हज़ार। क्योंकि आप लोगों की ना जिस तरह कमेंट्स आते हैं कि आपका दिल ही होता है कैसे यूज़ होता है, पैसे बना के दिखाओ, थोड़े माया दिखाओ, माया तो बेटा करना पड़ता है ना, ताकि आपको जवाब मिलता रहे, इंटरेस्ट बना रहे आपका। और प्रॉफिट हो गया जी बेटा जी तैंतीस हज़ार रुपये का, तो बड़ी सुपर नॉर्मल रिटर्न है बेटा जी।
तो ऐसे लोग करते हैं इसमें, पर ऐसा करते वक्त ध्यान रखें <laughs> नुकसान भी हो सकता है। कई बार आप कॉल खरीदते हैं, रिजल्ट उस हिसाब से नहीं आए, कोई और इवेंट हो गया मार्केट में और मार्केट एज ए होल ही नेगेटिविटी छा गई, तो टाटा स्टील उसमें एक्सेप्शन नहीं बन पाया, तो आपका पैसा सारा का सारा प्रीमियम का वेस्ट भी हो जाएगा। देखो अगर खरीदनी है तो आसपास की खरीदना। अब अगर 350 की कॉल खरीद के बैठे हो तो शायद उसमें इफेक्ट जल्दी आ ही ना पाए, क्योंकि वो बहुत ही आउट ऑफ मनी हो जाएगी। ठीक है, ऐसे ही कहीं पर अगर आपको लगे, जैसे निफ्टी पे बात करें थोड़ी सी, कि आगे मार्केट ज़्यादा चलने नहीं वाली, मान लो मार्केट का स्पॉट है 9000, तो आपको लग रहा है कि अगला हफ्ता मार्केट कोई ज़्यादा ऊपर जा नहीं पाएगी। मैंने आपको बताया था कि निफ्टी पे भी फ्यूचर्स, लॉन्ग, शॉर्ट सब हो सकते हैं। ऐसे ही निफ्टी की भी डिफरेंट लेवल्स की कॉल और पुट होती हैं। मान लो आपने यहाँ पे 9000 की स्ट्राइक की पुट बाय कर ली, क्योंकि यू आर एक्सपेक्टिंग कि मार्केट नीचे जाएगी, तो आपने पूरे 9000 के लेवल की ही पुट ले ली और वो पुट आपको मिली उस वक्त सौ रुपये में। तो तीन चार दिन बाद मार्केट ने 500 पॉइंट गवा दिए, मार्केट का स्पॉट रेट हो गया 500। जैसा आपने सोचा बिल्कुल वैसा ही हुआ। अब नौ हज़ार रुपये की पुट की वैल्यू देखो बेटा कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी होगी, क्योंकि मार्केट 8500 पे आ गई है। देख रहे हैं कि नहीं, मार्केट 8500 पे आ गई है। तो हो सकता है कि आपके उस पुट के प्राइस 548 आ रहे हों। बेच के निकल जो 548 पे बेच दो, 100 पे खरीदा, 448 का प्रॉफिट हो जाएगा। इस तरीके से लोग यूज़ करते हैं कॉल को भी और पुट को भी। और जो मैंने कहानी स्टार्ट की थी, एक स्ट्रेटेजी होती है, बताता हूँ तुम्हें। ये तो सिंगल सिंगल में चला रहा था ना अभी, स्ट्रेडल, स्ट्रेडल। अब स्ट्रेडल क्या होता है, कई बार ना हमें ये लगता होता है कि ये स्टॉक में या इंडेक्स में मूवमेंट आने वाली है। अब वो मूवमेंट ऊपर की तरफ भी आ सकती है, नीचे की तरफ भी आ सकती है, पर हमें ये पता नहीं होता कि एग्जैक्टली क्या होगा। हमें पता है कि कुछ बड़ा होना है, कुछ बड़ा होगा, या तो बहुत बढ़ जाएगा या बहुत नीचे जाएगा। जैसे बजट है, इलेक्शंस हैं और बथेरी ऐसी थीम्स हैं जो जिस वक्त स्ट्रेडल चलती है, तो उस वक्त हम स्ट्रेडल बना सकते हैं। स्ट्रेडल में क्या होता है, हम कॉल भी ले लेते हैं और पुट भी ले लेते हैं। एक बना के दिखाऊं आपको, क्योंकि इस तरह आपके मन में आ जाएगा ना कि सर आप बात शुरू किया तो पूरी भी करो। सपोज मार्केट 9000 पे है, आपको यहाँ से लग रहा है कि या तो एक बड़ा अप मूव आएगा या ये मार्केट नीचे जाने वाली है। तो आपने क्या किया कि 9000 की स्ट्राइक की कॉल भी ले ली, पुट भी ले ली। कॉल का प्रीमियम लगा, वैसी इमेजिनरी फिगर्स हैं भाई, प्लीज़ टेंशन ना लेना, साठ रुपये। पुट का प्रीमियम लगा पचास रुपये, एक सौ दस हो गया। पूरा बोले तो पचहत्तर का लॉट है। इतनी इन्वेस्टमेंट होगी है बच्चे को ये भी दिखा देना चाहिए ताकि बच्चे ज़्यादा सपने ना ले। ठीक है जी, कोई ज़्यादा बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं है भाई, ठीक ठाक है, eight two five zero invest हो गया। अब क्या होगा बेटा, बहुत अच्छा अप मूव आएगा तो कॉल चलेगी, कॉल तब चलेगी जब 9000 से ऊपर जाएगी। हमारी स्ट्राइक प्राइस 9000 की है, मैं कंफर्म कर दूँ। नीचे चला जाए तो कौन चलेगी? पुट। पर अगर थोड़ा थोड़ा हिला ना तो मज़ा नहीं आएगा। एक अच्छी मूवमेंट चाहिए होगी तो आपका पैसा बनेगा। जैसे सपोज मार्केट तीन दिन बाद 9350 का Level दिखा रही है, आपके कॉल है 9000 की स्ट्राइक की, आपके पुट है 9000 के स्ट्राइक की। अब सोचो उनके रेट क्या हुए होंगे। सर कॉल तो आपकी ज़बरदस्त चल गई, ज़बरदस्त, क्योंकि मार्केट चलेगी ऊपर 9350 पे और आपके पास कॉल कितने की है? 9000 की। साढ़े तीन सौ पॉइंट ऊपर चलेगी यहाँ से। ये साढ़े तीन सौ पॉइंट तो मिलेंगे मिलेंगे, प्लस थोड़े पॉइंट टाइम वैल्यू के भी मिलेंगे। हो सकता है कॉल का रेट हो गया हो 378। सर अब पुट सोचो, 9000 की पुट है, मार्केट 9350 पे, मतलब कि आपका 9000 पे आप बेच सकते हो, एक्चुअल में चीज़ 9350 पे चल रही है। सर इसमें तो मनीनेस तो ख़त्म होगी, अब ये इन दी मनी तो है नहीं, क्या होगी है? Out of money. अब भैया इसके सिर्फ थोड़ी बहुत टाइम वैल्यू बची होगी जितने दिन की एक्सपायरी है। सपोज इसके मिल रहे हैं पाँच रुपये, अब भैया जी इसको जोड़ लो, 383 आ रहा है आपके पास, दोनों को बेच के निकल जाओ चुपचाप, इंटू पचहत्तर कर दो। बहुत बढ़िया कमा लिया बेटा, बहुत ही बढ़िया कमा लिया। 28725 आ गया, ये कॉस्ट इसमें से माइनस कर दो। इस तरीके से बेटा ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा स्ट्रेटजीज हैं, कॉल और पुट की पेयरिंग करके या खाली कॉल से भी एक कॉल खरीद के दूसरी शॉर्ट करके, पता नहीं क्या क्या है। उस पर कल्ले कल्ले पे एक एक video बनेगी, कल्ले कल्ले पे, ताकि अच्छी तरह से ਉਹਦੇ ब्रेक इवन पॉइंट ये वो सब डिस्कस हो सके। रिस्पॉन्स और ज़्यादा चाहिए, मैं फिर कह रहा हूँ प्लीज़ शेयरिंग करें, दब के देखें video, आगे दोस्तों को भी दिखाएं, शेयर करें वीडियोस को थोड़ा, ठीक है भाई। तो अब आगे सर हमें थोड़ा सा ना लोग कह रहे हैं ये डीमैट का बताओ जी कैसे खोलना है, ये वो बड़े मैसेज मुझसे आ जाते हैं इस तरह के, तो मैं एक video इस पर ले आता हूँ, then आप अपनी कंटिन्यू रखेंगे सीरीज़, थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस सीखेंगे, कैंडल्स वगैरह सीखेंगे आने वाली वीडियोस में, फंडामेंटल सीखेंगे, फिर एक एक टॉपिक उठा के उसको डिटेल में चलते चलेंगे, ठीक है जी बेटा। थोड़ा दिमाग में मैंने आपको डाला कि call put ऑप्शन को लेके काफ़ी स्ट्रेटजीज बनती हैं, उनमें से एक आपके सामने रखी, कॉल भी खरीदी पुट भी खरीदी। इस स्ट्रेटजी में मूवमेंट चाहिए होती है तगड़ी, या तो ऊपर जाओ बहुत ज़्यादा जाए कॉल पैसे लाएगी, नीचे जाए तो बहुत ज़्यादा जाए तो कौन पैसे ले आएगा, पुट। तो इसके बारे में थोड़ा सोचना, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट video में। ओके जी।